सो पार्टेशनल वेल्यूज हमारे सिलिबस में तीन तरह की है पहली है बेटा क्वार्टाइल दूसरी टर्म है जिसे बोला जाता है डिकाइल और तीसरी टर्म है जिनने कहा जाता है पर्सेंटाइल अब क्या होते हैं यह क्वार्टाइल डिकाइल या पर सेटल मीडिय मेट है एक यर्टा को टू ऐपार्ट्स में डिवाइड़ करता है और कि आपके हिसाब से कितने पार्ट में डिवाइड करता होगा पोर इक्वल पार्ट्स यो कि वह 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 वाटर से साउंड करती है सो पूर इक्वल पार्ट्स अगर बात कीजिए डिकाइल की तो डिकाइल जो है दे डिवाइड दी डेटा रफली इंटू कितने पार्ट्स में 10 equal parts और percentile कितने में करता होगा percent जो होते हैं वो 100 में होते हैं so यह 100 equal parts में divide करता है so suppose अगर मेरे पास एक data है वेटा मुझे इसको 4 equal parts में divide करना है तो मुझे इसके अंदर कितने dots लगाने पढ़ेंगे three dots एक सबसे पहले central dot हो गया then इन दोनों के बीच में dot हो गया और एक इन दोनों के बीच में dot हो गया so इसे कहा जाता है Q1 that is quartile 1 this is called Q2 and third point is called Q3 so there are three quartiles Q1 जो है इसका नाम होता है lower quartile Q1 का नाम क्या है lower quartile जो कि कितने percent data अपने अंदर inherent करता है 25% इसके पास कितने percent data है 25% Q3 की बात की जाए तो इसे कहा जाता है बेटा अपर quartile और इसमें कितना data है 75% data जो है यह cover करता है यहां से लेके इधर तक बट अगर Q2 की बात की जाए तो Q2 50% data पे आ रहा है Q2 अगर आपको याद हो यह median ही है अगर समझा जाए तो एक data को दो equal part में डिवाइड करना है वाला बिलकुल central positional value median की definition भी हमने यही पड़ी थी कि median जो है centrally positioned value है किसी भी given data तो यह हमारे पास आजाता है Q2 also known as median so there are three quartiles Q1 is called lower quartile जो कि अपने पास 25% data रखता है Q3 is called upper quartile and Q2 जो है वो middle quartile है जिसमें 50% data है अगर बात की जाए deciles की तो अगर मुझे इस data को 10 equal part में डिवाइड करना है तो मुझे इसके इंदर कितने dots लगाने पड़ेंगे 9 9 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो यह बेसिकली डी 1 से लेके डी 9 तक मूव करता है डी 1 जो है वो 1 बाइ 10 पार्ट शेर कर रहा है तो बेसिकली आप यहां पर भी लिख सकते हो कि Q1 जो है यह बेसिकली एंदर बाइ 4 होता है median n by 2 होता था यह हमें पता है और Q3 जो है वो 3 टाइम्स n by 4 है इसको आप n by 2 की जगा 2 into n by 4 भी लिख सकते हो तो मतलब same ही रहेगा n by 2 यानि median डी 1 जो है वो हमेशा किसके एकवल होगा n by 10 के डी 5 जो है वो हो जाएगा 5 into n by 10 यानि के n by 2 यानि के median again और अगर डी 7 की बात की जाए तो वो 7 into n by 10th observation होती है किसी को कोई doubt decals के अंदर then finally हमारे पास percentile आता है तो उसमें जो है total P1 से लेके P99 तक जाएगा जिसमें P10 जो है वो डी 1 होगा क्योंकि वो n by 10th observation आरही होगी P25 जो है वो Q1 हो जाएगा P50 जो है वो Q2 होगा D5 होगा या फेर median होगा किसी को कोई डाउट बेटा quartile decals versus percentile कोई है डाउट बेटा अगर नहीं है आप यह नोट कर लो तो मुझे बता देना दिन में आगे forward कर दूंगा आगे हम move करेंगे numerical part पर जंप करेंगे कर दो झाल दो ये शर क्या चीज आरेन बेटा ये क्वाटायल डेकायल परसेंटायल पूरा यहां वीडियो में हो पाएगा अब इतना जादा तो अब ही हम समझते है निमेरिकल पार्ट यह आपको क्लियर हो जाएगा सब को जिन्होंने मीडियन के प्रेक्टस की है सुपोस हमारे पास पेटा इंडिविज्वल सीरीज है जैसे मीडियन के अंदर इंडिविज्वल सीरीज के दो पार्ट थे एक था ओड़ सीरीज और एक थी इवन सीरीज तो पहले हम करते हैं ओड़ सीरीज के उपर क्विश्चन सुपोस आपको मार्क्स गिवन है कितने लिखे है आठ तस बारा चॉड़ा चॉड़ा अठारा पच्छस पॉर्टी फाइव तीन चे दो आठ फिफ्टी नौ फिफ्टी फाइव सेवेंटी तो आपके पास नंबर आफ टर्म्स कितनी है वेटा यहां पे 11 को को स क्यारै करना है कैलकुलेट एठ कॉर्छे एठ लिफ दीन निकालता है को ऑगल गया नौ नहीं होनी चेहिए यह यानि के 12 पॉन में 4 यानि के 3rd observation तो 3rd observation बेटा हमारे पास आ रही है कितनी 12 यह आपका हो गया Q1 Q2 निकालना हो तो Q2 निकालने के 2 तरीके हैं या तो आप median का formula apply कर दो या फिर आप Q2 का formula लगा हो दोनों सेम ही चीज है कोई difference नहीं है Q2 is 2 into n plus 1 by 4th observation यानि के हमारे पास हो जाएगा 6th observation अगर आप median के धुरू करते median का formula होता है n plus 1 by 2th यानि 11 प्लस 12 पॉन दो तब भी 6th observation ही आती 30 observation है हमारे पास 18 तो median हमारे हो गया 18 या फिर Q2 and then अगर Q3 निकालना होगा वो हो जाएगा 3 into n plus 1 by 4th observation वो हो जाएगे हमारे पास 9th observation 9th observation है हमारे पास 50 तो यह होगा वेटा Q1, Q2 and Q3 डिकाईल और परसेंटाईल पेपर में निकालने नहीं आते यूजिली तो मैं उसके उपर जादा कुछ खास प्रेक्टेस नहीं करवारा है अगर आपसे पूछा जाए कि suppose आपको D5 निकालना है तो आप कर लेंगे D5 क्या हो जाएगा 5 into n plus 1 by कितना लिखूँ यही अगर आपसे पूछा जाए कि P75 निकालतो तो वो हो जाएगा 75 n plus 1 by 100th observation तो यह इस तरीके से हो जाएंगे सारी की सारी चीज़ा अगर आप क्वाटायल की प्रेक्टेस कर लेते हो डिकाल परसेंटायल की कोई खास जरूरत नहीं है और आपके पेपर में 99% क्वाटायल ही आएंगे डिकायल और परसेंटायल के उपर question नहीं आता अब यही अगर even series में कर दूं तो आपने solve करना है 80 12 terms हो गई है try करो solve करने का बटाओ क्या क्या आ रहा है q1 और q3 क्या निकालना है q1 q2 q3 एक टर्म आड़ गरती बेटा मैंने एक टर्म आड़ गरती बेटा मैंने लखर यहीं, क्या आ रहा है क्या ऐक टर्म आड़ा है क्या दिधで क्या खब आ है झाल सब्सक्राइब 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 अगर अब इस के अंदर देखा जाये तो कितना आजाएगा 3.25th observation आईगी तो 3.25th observation क्या होती है थे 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 third observation plus 0.25 का मतलब होता है 1 by 4 of 4th minus 3rd observation आपको 3rd observation पूरी लिखनी है then 1 by 4 of 4th observation है 14 minus 12 तो 12 plus 2 upon 4 हो जाएगा 0.5 यानी 12.5 आपके पास आजाएगा Q1 किसी को कोई डाउट यही अगर Q2 निकालना होगा यह आजाएगा आपके पास 6.5th observation यानिके 6th observation पूरी प्लस 0.5 होता है half of 7th minus 6th 6th observation है हमारे पास 18 plus half of 25 minus 18 यानि 7 तो 18 और 3 21.5 आजाएगा आपका मीडियन Q3 अगर हमें निकालना हो वो हो जाएगा हमारे पास 9.75 यानिके 9.75 9th observation पूरी प्लस 3 by 4 of 10th minus 9th observation 9th observation हमारे पास है 50 प्लस 3 by 4 of 55 minus 50 यानि 5 15 upon 4 होता है 3.75 53.75 तो 53.75 इस Q3 किसी को कोई डाउट Q1, Q2 और Q3 निकालने में No sir Raghav आपको clear होगे विटा तो इंडिविज्वल सीरीज आपकी कम्प्लीट हो जाती है इसके साथ अब आती है डिस्क्रीट सीरीज मीडियन जब करते थे वेटा डिस्क्रीट सीरीज में सबसे पहला step क्या होता था मीडियन निकालने के लिए Sir, CF कालकुलेट करना है यहाँ भी सेम काम करना है वेटा आपने CF कालकुलेट करना है सपोज आपको मार्क्स गेवन है 10, 20, 30, 40, 50, 60 और 70 प्रीक्वेंसी डिसाइड करो कोई की क्या क्या लिखें 2, 5, 8, 12, 3, कितने हो गए 10, 8, 18, 18, 12, 30, 33 साथ और 10 बना देते हैं CF अगर निकालेंगे वो आजाएगा हमारे पास 2, then 7, 15, 27, 30, 37 इसको 13 बना देते हैं 50, समेशन निफ आता है यहाँ पर 50, किसी को कोई डाउट अगर Q1 निकालना होगा वो अगेन होगा हमारा N plus 1 by 4th observation यानि के N plus 1 by 4th observation कितने आजाएगे हमारे पास 51 upon 4 12.75th observation यानि के 12th observation plus 3 by 4 of 13th minus 12th observation बारवी observation जो है बेटा कहाँ पर आ रही है? इदर तो 30 हो गई हमारी बारवी observation plus 3 by 4 of 13th observation भी हमारे पास 30 है और 12th observation भी हमारे पास 30 है तो आंसर विल भी 30 plus 0 that is 30, किसी को कोई डाउट 10 plus 1 by 4th observation यह हो जाएगा हमारे पास 36 तो नहीं होगा 38.25 38th observation पूरी plus 1 by 4 of 39th minus 38th observation 38 और 39th observation आ रही है यहाँ पर CF में से देखते हैं यानि के 70 plus 1 by 4 of 70 minus 70 तो आंसर आजाएगा 70 तो यह हमारे solution है Q1 और Q3 के किसी कोई डाउट है तो हैंट रिस कर सकते वेटा मैं दुबारा से बता दुआँ आपने मीडियन के कुछिन प्रेक्टिस किया थे वेटा इस सीरीज मैं तो मीडियन के से निकालते हैं सीरीज के अंडर सब सीएफ निकल के हमारे पास और हमारे पास आजाएगा 25.5 observation कैसे लिखी जाती है 25th observation पूरी प्लस 1 बाइ 2 of 26 माइनस 25 26 बच्चे के कितने नंबर आए हैं कैसे पता चलेगा तो हमें पता है कि पहले दो बच्चे जो है एक और दो उनके नंबर आए हैं 10 तेन 3 से लेके 7 तक आए हैं 20 आठ से लेके 15 तक आए हैं 30 16 से लेके 27 तक चालेश 28 से लेके 30 तक पचास 31 से 37 तक और 38 से लेके 50 तक सत्ता है यह चीज़ क्लियर है ऐसा क्यों है अगर यह नहीं बता तो पूछ लो मैं बता देता हूं इतना कोई बड़ा वो टाइम लगे गा सब्सक्राइब थाए है यह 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 से क्या लिखा मैंने यह है सुभ मुझे क्रियर नियुका बता तो कि ठीक है 10 नंबर दो बच्चों के आया है वेटा मैं फ्रिक्वेंसी के हिसाब से असेंडिंग ओर्डर में लिख रहा हूं दस नमबर आए दो बच्चों के बीस नमबर कितने बच्चों के आए हैं बताओ पांच के देन आठ बच्चों के आए हैं तीस नमबर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ चालिस नमबर आए हैं बारा बच्चों के एक, दो, तीन, चार पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, तारा पचास आए हैं तीन के साथ आए हैं साथ के दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और तेरा बच्चों के आए हैं पत्तर नमबर एक, दो चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, तस, क्यारा, बारा, तेरा, जब आप इसका फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रिबुशन बनाओगे वही बनेगा जो मैंने उपर बनाया था तो, अब अगर देखा जाए, तो यही तो चीज रहा है, यही तो होती है, यही चीज मैंने बताई हुए थी, जब मेडियन किया था, कि हम सी एफ में क्यों देखते हैं क्योंकि हमें देखो दो तरीका या तो आप बैठके पूरा का पूरा वो बनाओ जो मैंने भी नीचे बनाया है या बेस्ट वे होता है आप सी एफ में देख लो कि पहले दो बच्चों के आए हैं 10 नंबर दिन तीन से लेके 7 तक का आए हैं 20 आप बच्चों के आगे सब्सक्राइब देन उसके बाद आठ से पंदरा एक दो तीन चार पांट शे साथ आठ यह सारे बच्चों के थर्टी वाले सब अगर हमें मीडियन निकालना है वो होगी 25.5th observation तो दो तरीके या तो पहले यह बनाओ यह बेस्ट क्या है 25 वी observation आएगी इ देन आप सॉल्व कर दो 40 प्लस 0.5 यानी 1 by 2 of 40-40 यह 0 हो जाएगा अंसर 40 आजाएगा अब आया सब्सक्राइब किसी को डाउट है तो पूँच सकते हो यह डिस्क्रीट सीरीज का एंड है देन मैंने सीधा कॉंटेनुर सीरीज पर जंप करना है खुशी साहिबा आशना अरपत आरें किसी को गई डाउट नो सैर देन हमारी लास्ट आइप बच्छे विटा विटा विच इस कॉंटेनुर सीरीज कॉंटेनुर सीरीज के अंडर कॉंटेनुर सीरीज विटा उसके इंदर हमारे पास क्लास इंटरवल होगा और फ्रिक्वेंसी होगी से जीरो से दस दस से बीस बीस से तीस तीस से चालेस चालेस से पचास और पचास से साथ प्रिक्वेंसी बनाते हैं आठ छे बारा साथ कितने होगे आठ छाओदा बारा छबदा साथ दे तेस पांच और बारा यहां पे भी हम सबसे पहले क्या निकालते थे C 8 14 26 33 38 और यह होगया पचास समेशन एप आएगा हमारे पास पचास मीडियन का फॉर्मला था बेटा यहां पे 11 प्लस N बाए 2 माइनस C F अपॉन में F इंटू में H हम सबसे पहले निकालते थे N बाए 2 N बाए 2 आगे हमारे पास पच्चेस यानि कि यह वाली सीरीज होगई यह वाला हमारा इंटरवल यूज होगा 20 प्लस 11 इंटू 10 अपॉन 12 55 अपॉन 6 कितना हो जाएगा 29.04 तो यह आपका अंसर हो जाएगा मीडियन का अगर Q1 निकालना है वो हो जाएगा L1 प्लस N बाए 4 माइनस C F अपॉन में F सब कुछ सेम रहेगा कोई भी चीज चेंज नहीं होगी C F हमेशा उपर वाली टर्म होती है Lower limit वही इंटरवल होगा जैसे अब हमारा N बाए 4 कितना आजाएगा इस केस में 12.30 तो 12.30 बाए बच्चा आएगा 10 से 20 वाले इंटरवल के अंदर तो lower limit आगई हमारे पास 10 plus C F है उपर वाली टर्म that is 8 whole over corresponding frequency हमारे पास 6 है और height हमारे पास 10 है आप इसको solve कर दो जो answer आएगा वो Q 1 है Q 3 निकालना हो वो हो जाएगा L1 plus 3N by 4 minus C F upon F into L अगर D7 निकालना है तो वो हो जाएगा L1 plus 7N upon 10 minus C F upon F into L सब कुछ वैसी रहेगा जैसे median में करते थे यह partial values थी वेटा